Hello and welcome guys to Legal Pedia. I am your legal friend Rahul Solanki. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Cross Offers. एक कॉन्ट्रैक्ट तभी कंप्लीट हो सकता है जब एक पार्टी ऑफर की नॉलेज होने के बाद उसको एक्सेप्ट करे। एग्जाम्पल, ए लेटर के जरिए बी को ऑफर करता है अपना रेडियो 500 रुपीज में सेल करने के लिए। बी को वो लेटर मिलता है और वो उसको एक्सेप्ट कर लेता है और वो बन जाता है एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, अगर सेक्शन 10 Indian Contract Act की बाकी कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तो। लेकिन अगर ए लेटर के थ्रू ऑफर भेजता है 1 जनवरी को और बी भी सेम डेट को सेम ऑफर भेजता है, तो इस केस में कोई बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म ही नहीं होगा, क्योंकि दोनों में से किसी भी पार्टी को सामने वाली पार्टी के द्वारा भेजे गए ऑफर के बारे में नॉलेज ही नहीं थी और एज अ रिजल्ट कोई वैलिड एक्सेप्टेंस ही नहीं होगा और ऐसे ही ऑफर्स को Cross Offers कहा जाता है। Tinn vs Hoffmann 1873 के केस में ए ने बी को लेटर लिखा जिसमें वो 800 टन्स आयरन सेल करना चाह रहा था एट 69 स्क्वायर पर टन, और सेम डे पर बी ने ए को लेटर लिखा जिसमें वो 800 टन्स आयरन खरीदना चाहता था एट 69 स्क्वायर पर टन। दोनों लेटर्स को पोस्ट ऑफिस के द्वारा पोस्ट कर दिया गया। बाद में बी ने ए को सू किया for specific performance of contract. Court ने कहा कि दोनों ऑफर्स सिर्फ Cross Offers थे और इसीलिए कोई बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट बना ही नहीं। एक Cross Offer काउंटर ऑफर या जनरल ऑफर से अलग होता है। Cross Offers में एक बात नोट करने वाली है कि ये बात ज़रूरी नहीं है कि दोनों ऑफर सेम डेट पर ही पोस्ट हो, लेकिन ये ज़रूरी है कि एक ऑफर की कम्युनिकेशन कंप्लीट होने से पहले दूसरा ऑफर पोस्ट हो जाना ज़रूरी है और साथ ही कंडीशंस में चेंज भी हो सकता है और इसके साथ ही Cross Offers एक दूसरे को कैंसिल नहीं करते। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।